So hello and welcome everyone, welcome to GRS Technical. तो कैसे हो आप सब? आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि आप किस तरीके से एप्लीकेशन लिख सकते हैं अगर आप Patna Women's College में पढ़ते हैं और अगर आपने नौ दिन से ज़्यादा एबसेंट कर दिया है या नौ दिन से ज़्यादा अगर आप एबसेंट करने वाले हैं तो तो प्लीज़ आज की इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगती हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो इससे पहले की वीडियो में मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बताया हुआ है कि अगर आप एक से दो दिन तक एबसेंट करते हैं तो किस तरीके से एप्लीकेशन लिखना होता है। और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि अगर आपने नौ दिन या नौ से ज़्यादा दिन के लिए एबसेंट किया है तो आपको किस तरीके से एप्लीकेशन लिखना होता है।
तो चलिए फ्रेंड्स, बिना समय गंवाए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ऊपर में हम लिखेंगे टू, उसके बाद दी प्रिंसिपल, फिर Patna Women's College, Bailey Road, Patna. उसके बाद एक लाइन हमको लीव करना है, फिर हम लिखेंगे थ्रू the course coordinator, फिर यहाँ पे आपको अपने डिपार्टमेंट का नाम लिखना है, फिर डिपार्टमेंट, जैसे कि through the course coordinator BBA department, BCA department, जो भी आपका डिपार्टमेंट है उसका यहाँ पे आपको नाम लिखना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक लाइन लीव कर देना है। एक लाइन लीव कर देने के बाद आप यहाँ पे मेंशन करेंगे date, date must be in the proper manner. आपको यहाँ पे मेंशन करना है आज का जो भी तारीख है वो, फिर मंथ, उसके बाद ईयर, ठीक है, बिल्कुल प्रॉपर तरीके से डेट लिखना है। उसके बाद फिर आपको यहाँ पर एक लाइन को लीव कर देना है। एक लाइन लीव करने के बाद आप यहाँ पे लिखेंगे सब्जेक्ट, जो कि प्रॉपर ब्रैकेट में होना चाहिए। ब्रैकेट में आप लिखोगे कि आपने एप्लीकेशन किस पर्पस से लिख रहे हो, आपने किस लिए एप्लीकेशन लिखा है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे leave application for absenting college for more than nine days और what ever days. उसके बाद यहाँ पे एक लाइन हम लीव करेंगे, फिर हम यहाँ पे लिखेंगे रिस्पेक्टिव सिस्टर, because ये जो लेटर है, ये जो एप्लीकेशन है, ये सिस्टर रश्मि के पास जाएगा, प्रिंसिपल सिस्टर के पास जाएगा, तो यहाँ पे हम लिखेंगे रिस्पेक्टिव सिस्टर, है ना, रिस्पेक्टिव सिस्टर। उसके बाद यहाँ पे एक लाइन हम लीव करेंगे, फिर यहाँ से जो है वो हमारा मेन बॉडी स्टार्ट हो जाएगा। मेन बॉडी में आपको मेंशन करना है कि आपने कॉलेज क्यों एब्सेंट किया है, ठीक है, ये सारी चीज़ें मेंशन करनी है। और उसके बाद रिक्वेस्ट करना है कि मुझे मेरे क्लास को ज्वाइन करने दीजिए, ठीक है। उसके बाद फिर हम यहाँ पे मेंशन करेंगे your sincerely, फिर अपना नाम आपको यहाँ पे लिखना होगा, अपना रोल नंबर लिखना होगा, अपने डिपार्टमेंट का नाम लिखना होगा। नाम को लेकर के मैं आप लोगों को बता दूँ, यहाँ पे आपको अपना फुल नेम लिखना है, ठीक है। जैसे कि अगर आपका नाम ज्योति कुमारी श्रीवास्तव है तो आप लिखेंगे अपना पूरा नाम ज्योति कुमारी श्रीवास्तव, अपना रोल नंबर, अपना डिपार्टमेंट का नाम, और यहाँ पे जो है वो आपकी एचओडी का सिग्नेचर होना इंपॉर्टेंट होता है। और ये जो एप्लीकेशन है आपको proper A four size paper में लिखना होता है, ठीक है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।